ही लॉस्ट हो चुका है, कोई कंट्रोल नहीं, इसको आजू बाजू घूम और ये देखिए, ये डेंट पड़ गया यहाँ पे। तो <laughs> सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब, कैसे हैं दोस्तों आप? मैं आपका राजीव एक और नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ और इस वीडियो में ना मैंने एक छोटा सा ड्रोन मंगाया है जिसे कहते हैं DJI neo का ड्रोन। वो आज कोरियर वाले के साथ है और हमारे घर पहुँचने वाला है। जैसे ही घर पहुँचेगा ड्रोन को unboxing करते हैं और आपको भी दिखाते हैं ड्रोन। तो ये आ गया हमारा कोरियर न्यूजीलैंड पोस्ट के थ्रू आया है। चलो अब बैग को खोलते हैं और इसमें से निकालते हैं DJI neo। ये छोटे से बॉक्स में आया है, बहुत ही हल्का सा बॉक्स है, तो देखने में भी कोई ज़्यादा हैवी नहीं है। तो ये देख लीजिए, ऐसा लगता है ये बॉक्स। अब इस बॉक्स को हम खोलेंगे और दिखाते हैं कि इस बॉक्स में क्या-क्या अंदर से निकलता है। तो बिना देरी किए हुए इस बॉक्स को खोलते हैं अब। तो ये निकला जी ड्रोन बॉक्स में से, ऐसे पैक होकर आया है। कुछ बुकलेट्स हैं, एक U S B C to U S B C wire है और कुछ एक्स्ट्रा जो है पंखे मिले हैं इसके साथ। जो सामने फ्रंट पे जो मिला है लेंस गार्ड वो मिला है। तो पहले हल्का सा दबाएं और फिर दोबारा दबाएं और ऐसे ये हो जाता है जी ऑन। तो ये वाले बटन जो है इससे ऑन ऑफ होता है, ऐसी आवाज़ आती है। और बहुत से मोड हैं इसमें, आपको हाथ पे रख के इसे उड़ाना होता है। तो मोड की आपको मैं आवाज़ सुना देता
In well-lit, textured environments.
तो इसको पता चल जाता है कि ये अगर फ्लैट सरफेस पे नहीं है तो ये आवाज़ आती है।
Droney.
ड्रोनी है जो ऊपर की तरफ जाता है।
Circle.
तो सर्कल आपके आजू बाजू घूमता है।
Rocket.
रॉकेट जब पूरा ऊपर चला जाएगा काफ़ी दूरी तक और फिर नीचे आएगा आपको शूट करते हुए।
Spotlight.
स्पॉटलाइट आ गया मोड और डायरेक्शन छोटा सा बिल्कुल ड्रोन है, छोटी सी इसकी बैटरी है।
Direction track.
और ये देख लीजिए इसकी छोटी सी बैटरी। और आप जो ये छोटा सा जो कैमरे के पास बटन है ना, इसको जितनी बार दबाते जाएंगे,
Follow, drone, circle, rocket, spot, direction, follow, drone, circle.
जितनी बार आप इसको दबाते जाएंगे उतनी बार इसका मोड जो है अपने आप चेंज होता चलेगा जाएगा। आपको ऐप की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपने ये ड्रोन यूज़ करना है तो आप अब बिना फ़ोन की ऐप के आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप फ़ोन पे ऐप डाउनलोड कर लीजिए। तो मैंने इसीलिए लिया है क्योंकि बड़ा ड्रोन तो मेरे पास है ही, तो ये जो इजीली कैरी भी कर लेंगे और कहीं भी लेकर जाना है तो इजीली लेकर भी जा सकते हैं। बहुत ही हल्का सा ये देखिए हैंड में आ चुका है।
रात होने में अभी थोड़ा सा समय बचा है, सनसेट जो हो चुका है तो मैं देखता हूँ बाहर आ गया हूँ और आपको भी दिखाता हूँ कि कैसे परफॉर्म करता है। ये फॉलो मोड में हमने ऑन कर दिया है, मैं और मेरी डॉटर जो है इसके साथ फन कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं। मैं भाग रहा हूँ लेकिन अच्छे से ट्रैक कर रहा है ये ड्रोन। पीछे देखिए सूरज जो है छिप रहा है, अंधेरा तो नहीं है लेकिन लो लाइट कह सकते हैं। और आप क्वालिटी देख लीजिए, क्वालिटी कैसी है, जो भी है ओरिजिनल है, कोई एडिटिंग नहीं है। तो मैं इसे बुला रहा हूँ क्योंकि पहली बार उड़ाया है, शायद अपने आप हाथों के एक्सप्रेशन समझता हो लेकिन नहीं समझता। हमें बिल्कुल हाथ नीचे लेकर जाना होता है तभी ये नीचे लैंड कर पाता है। तो यहाँ पे ना कुछ अंकल जो हैं, पंजाबी अंकल हैं जो न्यूजीलैंड में अपने बच्चों के पास रहते हैं, वो आए हुए हैं, उनको भी मैं दिखा रहा हूँ और समझा रहा हूँ। और बच्चों के लिए तो ये जैसे ना कोई अच्छा सा खिलौना हो, बच्चे काफ़ी खुश होते देखते कैसे बच्चा बाय कर रहा है। और मैं अंकल को बता रहा हूँ कि कैसे हाथ नीचे करने पर ये हाथ के ऊपर आकर आ, आ जाता है। और जैसे ही मैं वॉक करूँगा, अंकल को ये भी बता रहा हूँ, ये दूसरे अंकल आगे कैसे हैं अंकल जी। और ये अब फॉलो करता है, जिस आदमी के हाथ से उड़ता है उसी आदमी को फॉलो करता है। ये सब ड्रोन देख के काफ़ी हैरान हैं कि बता रहे हैं कि टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुँच गई। सॉरी, क्योंकि ड्रोन मैं फ़ोन से नहीं उड़ा रहा, फ़ोन से आप इसमें आवाज़ भी भर सकते हैं, लेकिन इसीलिए जो मैं उड़ा रहा हूँ बिना फ़ोन के फ़र्स्ट टाइम उड़ा रहा हूँ, इसीलिए मैंने ये वॉइस ओवर कर दिया। अब मैं आ गया हूँ घर पे और घर पे भी ये देखिए अपने आप उड़ रहा है। अब ये डांस शुरू कर दिया इसके सामने। <laughs> तो अगले दिन फिर हम आ गए बाहर इसी ड्रोन कर लेकर, क्योंकि आज दिन बहुत सनी था, काफ़ी सुंदर क्लाउड थे आसमान में। तो ये देखिए, ये मैंने दूसरा मोड लगाया है जो मेरा सर्कल आजू बाजू ये काट रहा है, ये जैसा आ गई सर्कल में। तो ये इसका सर्कल मोड है, ऊंचा नहीं जाता, बराबर आपकी हाइट के जितनी हाइट रहती है, लेकिन पूरा सर्कल जब होगा, मैं वैसे ही हाथ करके देख रहा हूँ कि वापस आता कि नहीं, लेकिन पूरा सर्कल करके ही वापस आता है। फिर फॉलो मोड में ये जो क्वालिटी आपको दिखाई दे रही है DJI Neo की, ये दिन में है। और ये ड्रोन सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन सौ डॉलर का, यानी कि इतना सस्ता ड्रोन है ना। आप इंडिया के लगा के चलिए अराउंड दस हज़ार, मुझे नहीं पता इंडिया में लॉन्च हुआ है कि नहीं, पर इसकी कीमत काफ़ी कम है। मेरे ख्याल से ये जो DJI का सबसे सस्ता ड्रोन है। और मैंने हाथ नीचे कर दिया है, इसके हाथ बिल्कुल नीचे ले जाना पड़ता है। ये है जी रॉकेट, इसका रॉकेट मोड पे ये देखिए बिल्कुल ऊपर चला जाएगा आपके, और काफ़ी हाइट पे जाने के बाद फिर ये जैसे ही अपनी मैक्सिमम हाइट पे पहुंचेगा उसके बाद ये नीचे आ जाएगा। बहुत सी सेटिंग जो है फ़ोन की ऐप से कर सकते हैं, मीडियम, लो, हाई। तो फ़ोन की ऐप जो है मस्ट है इसके लिए। आ, अगर आपने कोई सेटिंग करनी है, अगर आपने एक्स्ट्रा बेनिफिट लेना है तो। लो जी, ये है जी डे थ्री। डे थ्री को फिर हम आ गए हैं। अब शाम का समय है, डिफरेंट समय है। ये हमारे अंकल जी हैं, ये भी हमारे घर के पास रहते हैं, इनसे भी बातचीत हो जाती है। और बच्चे जो हैं यहाँ पे खेल रहे हैं, तो वो भी देख रहे हैं कि क्या उड़ रहा है तो देखते हैं अब फिर फॉलो मोड में मैंने लगा दिया है। डे थ्री है, अभी तक ड्रोन को कोई डैमेज नहीं हुई, अच्छे से इसने परफॉर्म किया है। एक जो अपडेट आया था फर्मवेयर का मैंने कर लिया है। अब देखिए बच्चे भी जो आ गए हैं इस ड्रोन को देखने के लिए, ड्रोन के साथ साथ घूम रहे हैं और ड्रोन जो है मुझको फॉलो कर रहा है। देखते हैं कि शाम के समय ये कैसे फॉलो करता है। और ये देखिए ये आ गई सहज, ये मेरी डॉटर है। <laughs> सहज को पता है कि ये हाथों पे आ जाता है, लेकिन इसको ये नहीं पता कि जिसके हाथ से उड़ा हो उसी के हाथ पे आता है। तो सहज नीचे जाकर इसके हैंड कर रही है। और साथ ही साथ में हमारी चल रही है अंकल जी से बात। एक फैमिली और आ गई है यहाँ पे, वो भी ड्रोन को देख रहे हैं। ड्रोन की आवाज़ बहुत ही कम है, लेकिन है पता चलता है आजू बाजू में कि ड्रोन उड़ रहा है। मैंने कहा चलो अब थोड़ा सा दौड़ के टेस्ट करते हैं, और बच्चे साथ में मस्ती कर रहे हैं, साथ साथ में दौड़ रहे हैं। उनको लग रहा है कि शायद उनके पीछे ये ड्रोन जो है दौड़ रहा है। ये हमारी वीडियो एक दिन की नहीं, काफ़ी दिन की। अब मैं ट्रीज़ के बीच में से जा रहा हूँ और काफ़ी सेफली अभी तक तो ये ट्रीज़ के बीच में से भी निकल कर आ गया है, लेकिन ये काफ़ी खुली ग्राउंड है, आप देख सकते हैं, कोई घर वगैरह नहीं है, प्ले ग्राउंड है इसके बीच में, और अदरवाइज़ ये काफ़ी खुली है। बच्चे मुझे पकड़ रहे हैं कि रुक जाओ। तो अब इनको भी थोड़ा ना फन करने देते हैं बच्चों को। मैं इसको उतारता हूँ ड्रोन को। एक एक करके सारे बच्चे अपनी हथेली से उड़ा रहे हैं इसको। ये देखिए इनकी खूब मस्ती हो रही है। मैं इसको रोक रहा हूँ कि पंखे में हाथ मत दे लेना बच्चे। तो इनका काफ़ी फन हो रहा है। सारे बच्चे मेरे आजू बाजू आ चुके हैं, तो मैं यहाँ का फेवरेट हो चुका हूँ। ये देखिए इनके मैंने लगा दी है ट्रैकिंग अब, तो इनके बच्चा बच्चों के पीछे पीछे अब घूम रहा है। ये लड़की इन बच्चों में से इसकी हाइट ज़्यादा है, तो इसके हाथ के ऊपर लगाया था। उसके बाद ये देखिए इसके पीछे घूम रहा है ड्रोन। ये लगा रही है सर्कल और काफ़ी तेज़ी से दौड़ रही है। तो मैंने कहा है कि वहाँ मत जाना, अवॉइड करना वहाँ जाना, तो जहाँ पे ये पोल्स हैं तो ये अवॉइड कर रही है, आजू बाजू ही घूमा जा रहा है। तो देखते हैं कि इस बच्ची को कैसे ट्रेस करता है ये ड्रोन। अरे ये पोल के पास गई और, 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 लो जी हो गया डैमेज। अब मैंने इसका डायरेक्शनल ट्रैक लगा दिया है, पहले हिट के बाद काम कर रहा है, लेकिन ये क्या हुआ, वो किस साइड ये चल दिया। ओ ओ ओ ये देखिए बिल्कुल ही लॉस्ट हो चुका है, कोई कंट्रोल नहीं, इसको आजू बाजू घूमना चाहिए था। ओ अब दो बार इसकी टक्कर हुई है। अब मैं घर पे आके इसको देख रहा हूँ कि कैसे चल रहा है। दो बार क्रैश होने के बाद भी ये ड्रोन काम कर रहा है। मैं आपको इसका डैमेज दिखाता हूँ कितना डैमेज हुआ है। ये देखिए जी, जो हमारा डायरेक्शनल मोड था वो रॉन्ग चला गया था, जिसकी वजह से इसका क्रैश हो गया। और ये देखिए ये डेंट पड़ गया यहाँ पे। तो <laughs> वैसे अभी भी ये वर्किंग कंडीशन में है। तो हमारा क्रैश जो होने के बाद यहाँ पे इसको डैमेज हुआ है। और आप देख सकते हैं क्योंकि ये सीधा जाकर लगा यहाँ पे लेंस के ऊपर, ये देखिए ये वाला भी बस ग्लास का बचाव हो गया, अदरवाइज़ हमारा ड्रोन जो है एक हफ़्ते के अंदर अंदर ही पूरा पैसा जो ख़राब हो जाता है। आगे चला कर देखेंगे क्योंकि इसमें कोई भी सेंसर वगैरह नहीं है। नीचे दो सेंसर हैं यहाँ पे बस, ये वाले पता नहीं क्या काम करते हैं, शायद ये जब लैंड करता होगा उसमें हेल्प करते होंगे ये वाले सेंसर जो नीचे हैं दो ये वाले। तो अदरवाइज़ कोई सेंसर नहीं है, इसलिए इसका टक्कर जो है आसानी से हो जाती है। खुले में ही चलाए, मैंने तो खुले में ही चलाया था, वहाँ भी एक दो हैजर्ड्स थी तो जिसकी वजह से इस पर काफ़ी जो है नुकसान हो चुका है हमारे drone का। ये वीडियो हमारी जो नॉर्मल वीडियो से थोड़ी हटके थी, घूमने वाली नहीं थी, फैमिली वाली नहीं थी, थोड़ी सी drone के ऊपर हमने जो मस्ती की वो आपको दिखाया। अगर आपको ऐसी वीडियो भी देखना पसंद है तो प्लीज़ बताना कमेंट करके, हम आपको जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, फैमिली का ख्याल रखिए। Till then good bye.